नमस्कार विद्यार्थियों, हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी कक्षा में क्षितिज भाग एक के पाठ तीन, सांवले सपनों की याद के प्रश्न उत्तरों पर चर्चा करेंगे। बच्चों, सांवले सपनों की याद पाठ सालिम अली की मृत्यु के बाद डायरी शैली में लिखा गया एक संस्मरण है और यह एक व्यक्ति चित्र भी है। लेखक ने सालिम अली की मृत्यु के उपरांत उनके जीवन की सभी घटनाओं को एक एक करके याद किया और उन्हें डायरी शैली में एक संस्मरण के रूप में लिखित रूप दिया। तो सालिम अली पूरा जीवन प्रकृति और पक्षियों की देख रेख में लगे रहे। उन्होंने पक्षियों की देख रेख और देखभाल की प्रेरणा एक बचपन में गोरैया के पैर में लगी गोली से मिली। वो पैर में चोट लगने से गोरैया को अपने साथ ले आए थे। तो इसी पर आधारित प्रश्न है बेटे, इस पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएँ बतानी है। बच्चों, भाषा सरल और सहज थी। उनके लेखन में उदाहरण शैली का प्रयोग बहुत ही अच्छे तरीके से किया गया है। उर्दू के मिश्रित शब्द भी बहुत ही अच्छे और दिल को छूने वाले हैं। तो लेखक की भाषा शैली सरल, सहज और आकर्षक है। मुहावरेदार भाषा का प्रयोग बहुत ही रोचक ढंग से प्रस्तुत किया गया है और उनकी जो भाषा है उसमें उर्दू के भी शब्दों का प्रयोग मिलता है। तो इस प्रकार जो जाबिर हुसैन है उनकी भाषा के चार मुख्य विशेषताएँ ये निम्न इस प्रकार हैं। भाषा सहज सरल है। उनके जो लेखन कार्य में उदाहरण उन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से दिए हैं। मुहावरों के प्रयोग ने उनकी भाषा को और भी आकर्षक बना दिया है और ले उनकी शब्दों में जो है उर्दू के शब्दों के भी मिश्रित रूप हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, इस पाठ में लेखक ने सालिम अली के व्यक्तित्व का जो चित्र खींचा है उसे अपने शब्दों में लिखिए। सालिम अली दुबले पतले तथा पारखी नज़र वाले थे। उनके गले में सदा दूरबीन लटकी रहती थी, जिसका प्रयोग वे सदा कुछ न कुछ खोज करने में करते थे। वे जिज्ञासु प्रवृत्ति के थे, नई नई खोज करने की उनकी आदत थी। वे सदा पक्षियों की गतिविधियों का निरीक्षण करते थे। इस प्रकार उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन व्यक्तियों के बारे में, उनके जानने के बारे में लगा दिया और लगभग नब्बे साल तक उन्होंने अपने कार्य को लगातार रखा और वो करते रहे। अब उनकी जो दूरबीन थी, जो उन्होंने पक्षियों की खोज के लिए पहनी थी, उनकी मौत के बाद ही गले से उतरी थी। तो इस प्रश्न, इस पाठ का लास्ट क्वेश्चन है, सांवले सपनों की याद शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। बेटा, सालिम अली के बारे में जितना भी जानते थे, लेखक सालिम अली के बारे में जितना भी जानते थे, वह सब यादगार सपनों की तरह उनके स्मृति पटल पर अंकित था। और जो उनके दिमाग पर अंकित था, वह संस्मरण सालिम अली की मृत्यु के तुरंत बाद डायरी शैली में लिख दिया गया। उनकी मृत्यु से उत्पन्न दुख और अवसाद को लेखक ने सांवले सपनों की याद के रूप में व्यक्त किया है। उन्होंने उनके साथ बिताए क्षणों को सपनों का नाम दिया है कि जो पल लेखक ने सालिम अली के साथ बिताए थे तो उन क्षणों को लेखक ने सपनों का नाम दिया है और वो सपने अब थोड़े पुराने हो गए हैं तो धुंधले रूप में लेखक के स्मृति पटल पर आ रही हैं। इसलिए लेखक ने इस पाठ का नाम सांवले सपनों की याद दिया है, जो कि बिल्कुल सही और उचित है।